चॉइस है, मुझे कोई दबाव नहीं है। मेरा बाप, मेरा भाई है, मेरा चाचा, मामा, कोई भी कोई मर्द मुझे नहीं बोला है मुझे पहनने के लिए।
ये अपनी मर्जी से आए।
I am proud of it, so I wear it. मेरा कल्चर जो फॉलो करना है मैं वो करती हूँ। इंडिया का कल्चर क्या है, जब भी बड़े बुजुर्ग लोग को देखते हैं हमारे महिलाएं, आप जाइए राजस्थान को, आप नॉर्थ इंडिया में देखिए, सारे नॉर्थ इंडिया में घूंघट पहनते हैं। क्यों पहनते हैं? एक इज्जत, एक महिला का मान सम्मान के हिसाब से हम घूंघट पहनते हैं। घूंघट सर पे रहता है, हिजाब भी सर पे रहता है, सिर्फ नाम चेंज है बस। उस
जैसे कर्नाटका विवाद हुआ था हिजाब को लेकर के, उसमें पिटीशन दायर करने वाली महिला नजमा नज़ीर मौजूद है, इनसे बातचीत करते हैं। जिस कि मोदी जी जो है महिलाओं को लेकर के काफ़ी जो है सशक्त रहते हैं, कि महिलाओं के बारे में काफ़ी सोचते हैं, और इस तरीके के विवाद हुआ हिजाब को लेकर के, तो इस पर आप क्या कहेंगी कि महिला जो है, जो लड़कियां जो स्कूल जाती है हिजाब पहन करके, तो स्कूल वाले निकाल देते हैं स्कूल से, कहते हैं कि हिजाब नहीं बल्कि आप शॉर्ट पहन के आइए, तो हिजाब लगा करके नहीं आइए। तो इस तरीके का जो भी विवाद है इसको किस तरह देख रही हैं आप?
First of all Modi ji आप बोल रहे हैं ना, महिलाओं के बारे में सोचते हैं, उनको पहले, उनको पहले सोचने बोलिए मणिपुर के महिलाओं के बारे में, उनको पहले सोचने बोलिए जो एथलीट हमारे देश के शान सम्मान आन मान सब थे, उन लड़कियों के साथ, उन बेटियों के साथ जो हुआ, इनके खुद की पार्टी का बृजभूषण ने जो किया, उनको इंसाफ दिलाने बोलिए।
हाँ, बहुत ज़्यादा।
उसके बाद सोचने बोलिए कि हम सिर पे क्या पहनते हैं, नहीं पहनते हैं। विद्यार्थियों के दिमाग के अंदर जो है, सर के अंदर जो है, उसके बारे में सोचना है, सर के ऊपर क्या है उसके बारे में नहीं।
नहीं, ये जो पिटीशन आपने दायर किया था, क्या सोच करके किया था?
अ, देखो, जब उडुपी में एक कॉलेज में, यूजुअली कर्नाटका के अंदर इंडिपेंडेंस से पहले पहले से ही हिजाब डाल के बच्चियां स्कूल जाते थे। खुद हमारा जो केंद्रीय विद्यालय है, इंडिया का सबसे बड़ा इंस्टीट्यूशन है, उसके खुद के यूनिफॉर्म में हिजाब है। उसके बावजूद इश्यू क्रिएट करने के लिए, इलेक्शन के टाइम पे वो पोलराइज करने के लिए, वोट पोलराइज करने के लिए एक उडुपी की कॉलेज में, कर्नाटका के उडुपी जिले के एक कॉलेज में इसका इश्यू, इसका मुद्दा राइज हुआ। देखो, कर्नाटका के अंदर नहीं बल्कि सारे देश में हम स्कूल्स में सरस्वती पूजा करते हैं, शारदा पूजा करते हैं, बच्चियां फूल पहन के आते हैं, कुमकुम लगा के आते हैं। कोई कभी ऑब्जेक्शन किया है क्या? नहीं। पिछले पाँच साल से, पिछले पाँच साल से मुस्लिम महिलाएं, हिजाबी महिलाएं हैं वो या कोई हो, मुस्लिम महिलाएं आईएएस, केएएस ऑफिसर्स हो रहे हैं।
मेडिकल सीट्स ज़्यादा से ज़्यादा मुस्लिम महिलाएं ले रहे हैं। आप जब भी plus ten plus mean ten और प्लस ट्वेल्व का टू का जब रिजल्ट आता है ना, टेन और प्लस टू का जब भी रिजल्ट आता है, टॉपर्स हर स्टेट में फर्स्ट और सेकंड प्लेस में हिजाबी मुस्लिम महिलाएं रह रही हैं। इस चीज़ को लेकर दिक्कत हो रही है भाजपा को। भाजपा को ऑलवेज बोलना है मुस्लिम मर्द लोग जो हैं वो मुस्लिम महिलाओं को दबा रहे हैं, मुस्लिम महिलाओं के ऊपर अनाचार हो रहा है, मुस्लिम महिलाओं के ऊपर अत्याचार हो रहा है, मुस्लिम महिलाओं का हक छीना जा रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल, ये ये सवाल ये सवाल
ये बोलते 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 वोट को पोलराइज करना और लोगों के दिमाग को भड़काने के लिए मोदी और आरएसएस और बीजेपी सोचती है। बट इसको हमारे लड़कियां डाइवर्ट कर रहे हैं, एजुकेट हो रहे हैं, बड़े बड़े यूनिवर्सिटीज़ के अंदर लीडरशिप लेके स्पीच दे रहे हैं, रास्ते पे रास्ते पे उतर के वो शाहीन बाग से लेकर शाहीन बाग से लेकर हर एक खेड़े खरिए तक हमारे मुस्लिम महिलाएं आंदोलन बना रहे हैं, सत्ता में बैठ रहे हैं, हिजाब पहन के संसद बन रहे हैं। इस चीज़ को लेकर दिक्कत है बीजेपी को।
नहीं, मुसलमानों को लेकर के आए दिन बयान देते रहते हैं, कहते हैं मुस्लिम महिलाओं पे काफ़ी जुल्म होता है। आप एक महिला हैं और हिजाब भी लगाई हुई है।
किस महिलाओं पे किस महिलाओं पे जुल्म नहीं हो रहा, किस महिलाओं पे जुल्म नहीं हो रहा? जाके देखिए हर पुलिस स्टेशन में, हर महिला पुलिस स्टेशन में आप चेक कीजिए कितने डोमेस्टिक वायलेंस केसेस किस किस कम्युनिटी के हो रहे हैं।
ना आप
देखिए, मेरा बाप एक टेंथ भी नहीं पढ़े हैं, एक फार्मर हैं, एक एग्रीकल्चरिस्ट हैं, मुझे इतना पढ़ाए हैं, ग्रेजुएट बनाए हैं, मेरी बहन लॉ पढ़ रही है, एमएसडब्ल्यू की है, मेरा भाई पढ़ रहा है। हमको इतना इंडिपेंडेंट दिए हैं कि हम पॉलिटिक्स कर रहे हैं। मैं एक शहर टीपू सुल्तान मैसूर से हूँ, मैसूर के एक छोटे करिया पिरियापटना तालुक चिकनेरले से हूँ, वहाँ से दिल्ली तक आने का मौका ये एक मुस्लिम लड़की को मिला है। बस I am the example.
फिर किस बिना पे कहते हैं कि मुस्लिम महिलाओं पे जो शोषण होता है, ए, उनके हक को मारा जाता है, उनके अधिकार को कुचले जाते हैं?
देखिए, आप अधिकार की बात करने से पहले आपके जो महिलाएं हैं, हर दिन माल न्यूट्रिशन की वजह से कितने हिंदू महिलाएं डेथ हो रही हैं, इसके बारे में आप सोचिए। हर दिन नव्वद नाइन्टी बेटियों के ऊपर रेप्स हो रहा है इंडिया के अंदर मोदी गवर्नमेंट में, इसके बारे में बात कीजिए। इसके बारे में आपको सोच नहीं है।
कहते हैं जबरन हिजाब लगा करके पर्दे में रखते हैं, जबरन बिल्कुल यानी कि मजबूर करके पर्दे में रखते हैं। ऐसा सच है? आप ये हिजाब लगा कर आपने ना मैं
देखिए, मेरा चॉइस है, मुझे कोई दबाव नहीं है। मेरा बाप, मेरा भाई है, मेरा चाचा, मामा, कोई भी कोई मर्द मुझे नहीं बोला है मुझे पहनने के लिए।
ये अपनी मर्जी से आए।
I am proud of it, so I wear it. मेरा कल्चर जो फॉलो करना है मैं वो करती हूँ। This is Indian culture as well. India का कल्चर क्या है? जब भी बड़े बुजुर्ग लोग को देखते हैं हमारे महिलाएं, आप जाइए राजस्थान को, आप नॉर्थ इंडिया में देखिए, सारे नॉर्थ इंडिया में घूंघट पहनते हैं। क्यों पहनते हैं? एक इज्जत, ये एक महिला का मान सम्मान के हिसाब से हम घूंघट पहनते हैं। घूंघट सर पे रहता है, हिजाब भी सर पे रहता है, सिर्फ नाम चेंज है बस। उसको हिजाब बोलते हैं, उसको घूंघट बोलते हैं।
अपनी अप, अप, अपनी अपनी मर्जी से आपने ये हिजाब पहना है?
यस ऑफ कोर्स, मेरी मर्जी से, मेरी खुद की मर्जी से पहनी हूँ। अगर कोई पहनना नहीं चाहती उसको भी हम रेस्पेक्ट करना है।
नहीं, फिर किससे बिना पे कहते हैं ये लोग कि मुस्लिम महिलाओं पे जबरन हिजाब डालते हैं ये लोग?
इसलिए हम ना कोर्ट में पिटीशन डाले हैं। उनका एक कर्नाटका में कल्लड़ का प्रभाकर भट्ट जो आरएसएस का हेड है, उसका मुंह बंद कर दिए हैं। जो ऐसा आलतू फालतू मुस्लिम महिलाओं के बारे में जो बात करता था, मुस्लिम महिलाएं ही खुद उसके खिलाफ प्रोटेस्ट करके, लीगल फाइट करके उसका मुंह बंद किया है।
आप लोगों के अधिकार को दबाया जाता है?
कौन बोल रहा है? मैं नहीं बात कर रही हूँ, मैं आपकी मीडिया के सामने बात कर रही हूँ। मेरा कौन सा अधिकार छीना जा रहा है?
मुस्लिम महिलाओं के बारे में बताया जाता है, उनके हक कुचले जाते हैं।
देखिए देखिए देखिए, इंडिया के अंदर नहीं, सारे वर्ल्ड के अंदर महिलाएं द्वितीय दर्ज प्रजा हैं, मानते हैं ना? हर महिला के ऊपर जोर जुल्म होता ही है, we accept that. उसको लेकर सिर्फ मुस्लिम महिलाओं के ऊपर थोपना के काम मत कीजिए। ये सिर्फ मुस्लिम महिलाओं पर थोपने का काम इसलिए कर रहे हैं कि वो पोलराइज करना चाहते हैं, उनके पास कुछ मुद्दा ही नहीं है। ट्रिपल तलाक का केस लेके आए। ट्रिपल तलाक क्या कुरान में कैसा बोला है? कुरान में खुला खुला बता दिया है, शरीयत में खुला खुला बता दिया है, हमारे हदीसों में खुला खुला लिखा हुआ है कि मर्द और औरत तीन महीने साथ साथ नहीं रहे तो तब तलाक होगा। इतना अच्छा, इतना ब्यूटीफुल प्रोसीजर इस्लाम में है और महिला को इस्लाम बहुत इंडिपेंडेंट थॉट देती है, वो खुला के बारे में हो। अब जब हम बात करते वक्त बोलते हैं कि इंदिरा गांधी जी महिलाओं को लिए, महिलाओं की ज़मीन जायदाद में हक दिए, यस we accept that, ये आफ्टर इंडिपेंडेंस मिला है, आफ्टर इंदिरा गांधी जी के मिला है, बट कुरान में पहले ही हमारे वुमेन्स को उनके जायदाद के ऊपर का रेट दिया गया था। तो this is Islam, don't interfere anything into the Islam. Properly read that Quran, ठीक से पढ़िए। आप मनुस्मृति भी ठीक से पढ़े हो या नहीं हो मालूम नहीं, आप रामायण ठीक से पढ़े हो, महाभारत ठीक से पढ़े हो पता नहीं, because आप सब आप व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के हो। व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी वालों के लीडर नरेंद्र मोदी जी हैं, जो फॉरवर्ड आते हैं वो बक देते हैं।
मोदी जी मुस्लिम महिलाओं को लेकर काफ़ी चिंता करते हैं, तो मोदी जी से क्या कहना चाहेंगे आप?
किस तरह की चिंता? हमारी चिंता हम खुद कर लेंगे, हमारी चिंता हम खुद करने के ताकतवर हैं। आप प्लीज़ दया कीजिए, अपनी बीवी के बारे में थोड़ा सोच लीजिए, आपकी बीवी की फिक्र कीजिए। पाप की बेचारी है वो, पाप की बेचारी है। आप बोलते हो आप शादी ही नहीं हुए हो, यशोदा बेन जी उसकी हालत क्या है? आप जाते हो, आपकी पत्नी के बारे में तो आपको फिक्र नहीं है।
महिलाओं के, नारियों के बारे में बात करते हैं तो भावुक हो जाते हैं मोदी जी।
कौन सा तरह का भावुक? अपनी खुद की पत्नी के बारे में भावुक नहीं है, अपनी खुद की पत्नी के बारे में इमोशन नहीं है, दूसरियों के पत्नी के बारे में क्या इमोशन हो गए बाप?
बहुत शुक्रिया। नजमा नज़ीर से बातचीत हो रही थी हिजाब के मुद्दों को लेकर के, कर्नाटका से ये बिलोंग करती है नजमा नज़ीर जी, तो दिल्ली आई है, इनसे बातचीत हुई है, काफ़ी मुखर होकर इन्होंने जवाब दिया है। दर्शकों आप क्या सोचते हैं, क्या समझते हैं, कमेंट करके बताएं।